दोस्तो ड्रक्स के मामले में सारुख खान के बेटे आरेन खान का नाम आने के बाद बॉलिवूड में तहल काम मच गया है और हर तरफ मीडिया में शारुख खान के बेटे आरेन खान की निउस चल रही है वही दोस्तो बॉलिवूड के बड़े बड़े सेलिब्रेटी भी अब आरेन खान के इस मामले पर अपना अपना रियक्षन दे रहे हैं और वो लोग शारू खान का सपोर्ट भी कर रहे हैं हाली में सुनिल सेटी ने भी शारुक खान के बेटे आरेन खान का सपोर्ट किया था और रित्तिक रोशन ने भी कल ही एक पोस्ट करके आरेन खान को मोटिवेट किया था अब हालिम दोस्तों बॉलिवुड के खिलाडी कह जाने वाले यानि कि अक्षे कुमार सर से भी आरियन खान के उपर रियक्शन मांगा गया और उनसे पूछा गया कि आप इस मामले में क्या कहना चाहते हूँ तो अक्षे कुमार सर ने क्या कहा चली मैं आप लोगो को बताता ह अक्षे कुमार ने का कि पहली बात तो ये कि मैं उस क्रूश पर था नहीं और मैं ना ही आरियन खान के साथ था तो वहाँ पर क्या हुआ मुझे इसके बारे में कोई भी जानकारी नहीं है और दूसरी बात कि एनसे बी ने आरियन खान को अरेश्ट किया है और इसकी जाच परताल चल रही है और आरियन खान दोशी है या नहीं ये कुछी दिनों में पता चल जाएगा और अक्षे कुमार ने आगे ये कहा कि अगर इस मामले में आरियन खान गुनेगार है और उनके उपर कोई गुना साबित हो जाता है तो जरूर उनको सजा मिलनी चाहिए लेकिन अगर उनके उपर कोई गुना साबित नहीं होता है तो उनके उपर गुनेगार का टैग लगाना या फिर उनको जबर जस्ती गुनेगार कहना ये गलत है आप लोग इस तरह की चीजों को मिडिया में ज्यादा हाइलाइट ना करें जो भी सच होगा आप सभी के सामने आ जा बताएं वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक करें और ऐसे और वीडियो के लिए हमारे चैनल सब्सक्राइब करके घंटी के बटन को जरूर दमाएं